यह क्या जाहिल पना लगा रखा है क्या चल रहा है इस खर में पढ़ाई लिखाई छोड़ कर यह नाजगाना चल रहा है पापा दीजी का डांस कॉम्पिटिशन है मैंने अभी तक परमिशन नहीं दी है लक्ष्मी की तबियत खराब है यहाँ पर काटते को बहुत चिंता हो रही है लक्ष्मी की तबियत खराब नहीं है पर गाहितरी ने ऐसा सब लोगों को बोला है कि लक्ष्मी नहीं आ सकती है किसी भी पूजा में मंगल के यहां यहां पर उसको धमकी दे दिया ना कि तुम किसी पढ़ाई से भागने का बहाना है यह सब इशाना एक तो तुम्हारे वैसे ही माक्स कमा रहे है उपर से यह वाहियात शौक पढ़ाई करने बैठो अधिजी इशाना ने अपना होंवग पूरा कर लिया है उसकी पूजा में नहीं जाओगी और उससे बात भी नहीं करोगी लेकिन यहां पर ऐसे कहा हो सकता है कि मंगल और लक्ष्मी भाई अलग हो जाए यहां मंगल आ जाती है लक्ष्मी के लिए काड़ा वड़ा लेकर घर मतई है और उसके और उसको पीलाती है और यहां इसको बाग लेना चाहती है और इसमली नहीं लेकिने आपर हाथ पर जोड़ के चली जाती है आपर मंगल कहती है तुम यह काड़ा पीना और थोड़ा सा आराम कर लेना कर दीजिए और वैसे भी अधिर जी इसको भड़ाई के अलावा दूसरी गदी विदियों में भाग लेना चाहिए ना हाँ मंगल क्यों नहीं तब ठीक हो जाएगी अभी यही सब तो सिखाओगी तुम तो तुम्हें तो आता ही यह सब है अधित संभाल के क्यों अमा पर लक्षमी को पताए कि ऐसा खुशनी होने वाला है वो मनी मन सोचते कि माने मना कर दिया नहीं तो अब मैं तो जा नहीं सकती हूं इनके किसी भी फंक्शन में और यहां पर सा कारी है ना बही कार्टिक को किसी तरीके से कभी उसको बोलती है दवाई निखा रही है ध्यान नी रख रही है कभी उसको बोलती है कि भाई यह पूजा में जाने के लिए इतनी जित कर रही है तो यहां पर कार्टिक को लग रहा है कि शायद मैंने गल्ती कर दी से शादी कर पर यह आपर यह सारी चीज़ेम tv uniform पूलता है तो लक्षमी कौती look तो देखें संगा यह का सश बता देगी अपर यह कोड़ा है तो कि अ Hayır अ